नमस्कार साथियरों विविन्न कमर्शियल बेंकर को चिर्फार गरने क्रम मा आजपनी मोईले दियोटा बेंक योटा सेदार्था बेंक लेमिटेट र परवो बेंक लेमिटेट को थर्ड क्वार्टर को इपोट का आधार मा अद दिन गरदा इद दी अटा बेंक वित्तिय वस्ता कस्त सर दी अटा बेंक अरला तुलाना गरे र एड़दा खेरी कुन बेंक कुन सुचांकमा बलियुचा बनने कुरामा यो विडियो मामा जानकारी दिनी जमर्को गर दैचु बनी जुन चेत्रमा लगानी गरननो बंदा अगाड़ी युँ चेत्रलाय गहीराई में अगहिर बुजीनु परनी उन्छा येसको बारे माँ सिकनु परनी उन्छा अनुबब दिनु परनी उन्छा एदि तपेर ले स्यर बजार का बेसिक कुरारू fundamental analysis गरेर कोशेरी strong companies लेक गरने बने बारेमा रव टेकनिकल अनलाइसिस गरेरा बजार को train को बस्ताके soft train मा चकी, downtrain मा चकी, sideways मा चकी, bull मा चकी, bear मा चकी अथवा बजार का थी बिविन टेकनिकल टूल्स हरू अध्यन गरेरा कती बेला इंट्री रा कती बेला एग्जीट हुनी stop loss profit book को बारेमा जानना चान उन्च, सिखना चान उन्च वनी हमिले एई बैसाक्चाउद कती बाट बेलुका साड़ी चादे खी शाड़ी आठ सममा अलाइन जूम, लाइब ट्रेडिंग कारिकरम लीरत परशामग्स प्रसुद बाएकासँ इस्ट्व कारिकरम सहाबागी बाहर इकुर्या अरुस्चिकन चान उन्च वनी बैनर मोली गरिएको मोबाइल नम्बर, वार्चाप नम्बर, इमो नम्बर, वाइबर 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 नम्बर, अब आम इद द्योता बैंक जो शिद्दार्था बैंक रा परभो बैंक जसको पेड़ाइप चैप्टल लगभग समानंतर शो उसत उसते शो इद्योता मद्यम रिंज का बैंक हरू मद्य कुन बैंक कुन इंडिकेटर मा बल सर र खुन बैंक ले आगामी आर्थिक बर्षामा आउने बर्षमा कती पर्ति सत्समा बोनस देन सक्षार कुन बैंक मा लगाने गड़दा बड़ी रिचन पाउना सक्षा पन्नी बारे मा ये वीडियो मा मा जानकारी गरवनों गई राखे गुछु टोटल काप्टल अल्विटीच को संत्रमकुर्य गरदा पर्भुको 2 खरब 24 अरब 25 करोड अठार लाग 61,000 रही छे बनी एता सिदार्थाको 2 खरब 14 अरब 12 करोड 32 लाग 41,000 बड़ी रही छे पेड़ब कापिटल पर्भुको 12 अरब 17 कर 17 लाग 4,000 रही छे बनी एता सिदार् पर्भुको बड़ी चुकतापुजी रही छे बनी रिजर्ब हमेले एर नुपने वड़ा मत पुण इंडिकेटर वन्नी को रिजर्ब हो जो लगानी काडताले एर नहीं परनी उन्छार रिजर्ब बंदा वेच्थी के इद्योटा कमर्चियल बेंक ले गरेको प्रोफिट म पर्भु बेंक देरे बलियो बेंक को रूप में देखियो बनी डिपोजीट कोलेक्शन थर्ड क्वार्टर सम्मा आइपोगेदा कती गरे चनी दुई बेंक ले बन्देर आमेले एर दा केरी एलली चाए एक खरब सच्थी अरब तीन करोर छलाक बत्तर जार एलली पर्भु बेंक ले डिपोजीट कालेक्शन lastsा बनी से दर्था बेंक लेएक खरब 970 करोड छाऊ 690,47,000 ये तर्ड क्वार्टर सम्मा आइपोजीट ये पुक्त लेक्षन कालीक्शन चफ़ल बाहे लाए ज हो इस भी फेकारी आप ने क्लिके प्रबुशार मा नाय 11 अरप 2.1.1.99,000 रही छे बनी सेद्धार्थ संगह जम्मा 9 अरप 29.25.8,000 बन्दा बड़ी रही छे यो क्यास्ट इक्यास इक्युबैलेंट मन चाई परवु बलियो देखियो बनी अरको हमी ले एरनुपनन इन्बेस्मेन वो यो कंपनी अरले कथी लगानी करे कासन बनेर एड़ देखिरी यो परवु ले चाई 4.27.4.1.1000 लगानी करे कुरिए बनी से दाड़त ले चाई 9.58.7.2 लगानी करे कुरिए बनी अगानी बड़ी गरने माँ चाहिए इसी धाड़ता वन्दा पर्भु अगाड़ी देखियो बनी अन्ने इंडिकेटर अरु में हमेले हेरनु पने औरको मौत्त पुना इंडिकेटर बनने को अगानी इंडिकेटर में टोल अपरीटिंग इंकम युँ ठारे संचालन अम्दानी जो इसी हमेले बनी आपार प्रभु अन्दानी इसको कोर बिजनेस हो कोर बिजनेस मनेको deposit collection गरने लॉन प्रवाइड गरने बाटा गरेको आम्दानी मा पर्भु ले चाहिं पांच औरप तिर सथी करोड एकार नब्बे लाक बार हज़ार Total Operating Income गरेको रहीछ हो बने सिद्धार्थाले चाहिं चाहिं 6,25,7,000 गरेको रहीछ हो यो इन्दिकेटरमा चाहिं पार्भु ले बड़े बंधा सिद्धारथाले देरे बड़े गरेको जेखिए total operating income में, तेष्चटीगरी और को indicator हमेली आर्नी परने indicator बने को operating profit हो operating profit में आपर्वो को 2.6.6.6000 रहिए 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 सिद्धाःथ को 3.2.2 रहिए 52.000 रहिए total operating profit रहिए यो indicator में पर्वो बन्द सिद्धाःथ न आगाडी देखियो बने अरु इंडिकेटर में हमिले एरनुपने मत्त पुण इंडिकेटर बननेको net profit हो net profit में चाहिए प्रभूले एक अरब पच्चत्र कड़ उननंतिस लाग चौविस अजार नेट प्रोफिट गरी करें चाहिए थर्ड क्वार्डर सम आई पुगदा एता साहिए सिद्धार्थ ले दुई अरब आट करू पचासी लाग एक सटी हजार बंदा बड़ी net profit आरजन गर्ण सफर बाय करें चाहिए यो इंडिकेटर में सिद्धार्थ ने अगाड़ी देखि को प्रोफिट ला में डिस्ट्रूबेबल प्रोफिट में बंदा चाहिए यो इंडिकेटर में सिद्धार्थ बंक ने अगाड़ी देखियो बनी अन्य की रेशियो में एडदा खरी तेस्पची की रेशियो में यह कंची केंचीव में सिद्धार्थ की रेशियो में मैं डिकेटर में प्रोफिजन फ को में penny चाहिए सिधार्थ ले कम चुट्टा को रहिए पर्भू ले बढ़ी रहीचा हमिले हरनु परियो और कोड़ा मत्त पुड़ा इंडिकेटर क्रेडिट डिपोजिट रहीचियो होई यस माने बाट एड़दा करी पर्भू बेंक एकडमे जो खीम कम बहाय को देखिएंचा किनो पर्भू बेंक ले अजयी पनी लगानी गर्नी रकम पर्भू बेंक संगा चाह बननी कुड़ा संकेत गर्शा बेस रीट दुबै को लाग उस्ता उस्ते अजी अली मोंगु चाहिए सिधार्थ देखियो बनी नेट वर्त पॉट्स यह आमिले एड़नु पनी अवड़ा मत् पॉट्स देखियो बनी EPS अनुलाइज में इसको चैना 18.49 रहीच रहीच बनी इसको सिधार्थ को 22 पॉट्स टेज रहीच रहीच यह इंडिकेटर में पनी सिधार्थ ने अगाड़ी देखियो 20 बन्दा माथि बहेको बेस्ट मानी इन्च डिस्तुबैबल EPS आमिले अगामी बर्स माँ एले कटी बनस दिन सक्षा बनेरे वटा आकलन गरना सकिन्च परभूले चाहिए 8.7 डिस्टुबैबल EPS मेंठेन गरेको रहीच असरब आट पर्थि 7 थर्ड क्वार्टर सम्म लाई आधार मान्दा करी अगामी बर्स ले बनस दिन सक्षा बनी प्राइस टु आर्निंग रेशियो पी रेशियो में चाहिए यह चाओद पोइंट नब्बे रहीच यह एकदमें अंडर बैलू में रहीच फिफ्टीन बीलो वन्निको देरें अंडर बैलू में पोगेको वन्नी बुजिन शा यह 18.09 यह पनी 20 बंद तला वायको नाल यह पनी अंडर बैलू में चाहिए बन्नी कुर्या यह इंडिकेटर ले जाना हुशा वन्नी रिटन अन इक्विटी जाहिए जसको बड़ी बहात यो रामर भानीं चाहिए दोबाई को उस्ता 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 है इसको 12.191 रहीच वन्ने सिद्धार्था को चाहिए 12.191 रहीच अले क पीर मा पुगी जबकी अस्तीको दीन मा पेर एक्स्रीम प्यर मा था 11.13 मा 25.26 मा पुगी को रहीच वन्नि to quarter year to year में प्रगथी बिवरन यस्तु सो दियोटा इंडिकेटर में quarter to quarter में प्रगथी गरे कुरा हिसा बने profit before provision operating profit net profit distributable profit में decline बहे कुरा हिसा एठ year में पनी distributable profit में increase गरे कुरा हिसा बने बाकी इतिनोटा इंडिकेटर में इसको ग्रोथ काटी को अबस्ता देखी इसलिए मैक्सिमम थर्टी नाइन सम्म दियको रहिसा बने चाओदा योज योज दस देखी पंदरा विस सम्म दिनी इस्यत राखने बेंक मा यो परदा सा बने टेस्ति करी हमिले परभु बैंक को अड़दा करी एक्दमे एक्स्त्रीम फियर मा यो बारव पोइंट बई सथी बाटा आज बड़ेर आठारव पोइंट जीरो फाइब मा पोग्या रहिए चाओ दूजिंग प्राइस जबकी सिद्धार्थ को चाओ चार्शे दूजिंग परभु बैंक लबग देरे इंडिकेटर मा सिद्धार्थ संगेई संगेई सत्तर मुल्य मा धेरे तलश धेरे अंडर ब्यालू मा पोगे कबस्ता देखिंच परभु बैंक को अबस्ता बनी इसको 52-week loop बनी 299.50 रहिए चाओ चोगतर सम्म आजको दिन मा क्लोजिंग बाग क ग्रोथ गर्न सफल भाय को रहिए चो तेस्तिकरी एसको साइज डिविडिन इस्टी एड़दा करी बारत 10.08 देखिंच यहले पनी 10 बंदा माती 12 सकनी अईशियत एस पाली पनी पनी पनोम सक्छ बननी कुरा हमेली बिभिनन इंडिकेटर और लाइक केला एड़दा करी एता पनी एसको मुल्य सिद्दार्थ को मुल्य देरे माती पुगी सकेको पर्बु को बन्दा रंअगाड़ी एनऊस बाविक पनी हो तर पर्बु पनी लवक देरे इंडिकेटर मा सिद्दार्था बैंक के नजिक- मुल्य पर्भु मा लगानी गरदा उपएक्ट उन्हों सक्नि मुल्ली को आधार मा आमीत परलाई जानकारी गरवने जान्सों वनी तर फंडामेंटल रूप में एड़दा करी सिद्धार्था बैंक पर्भु बैंक बंदा बेरे इंडिकेटर में अगाडी बयएको नाली सिद्धार्था बैंक परिजिंग बैंक बनने को जानकारी गरवने इद दुटा बैंक मदे कुन बैंक मा लगानी गरने बनने को आता परलाई अन्योल थियो बनी सिद्धार्था बैंक परिजिंग बैंक मा लगाने करदा कम जोखीम उन्छार देरे मार्जिन आउन सकने संभावना उन्छा बनने आको जानकारे गरावने इस तो महत्तो पुना जानकारे मुला वीडियो हेरी सक्के पसे लाइक रा कमेंट करना नबलनोला सते शियर गरनोला रा आगामी दिन बापनी आमी इसते प्रकार का कंपनी अरको चीरफार सेथ का वीडियो लेर ता परस्तुत निलनीचा वंदे बटावला